तो दोस्तो फानिली अगर आप Realme device के user है तो काफी अच्छी good news आ दी है Realme UI February update के लिए यहाँ पे क्योंकि Realme की devices में February का update almost यहाँ पे rollout होना start हो चुका है और दोस्तो यहाँ पे जो February का update जो rollout किया गया है इसमें जो security patch इसके बारे में भी हम discuss करने वाले है features के बारे में हम बात करने वाले हैं क्या कुछ आपको features मिलते हैं और जैसे कि यहाँ पे एक यहाँ पे update था background stream वाला इस background stream को लेकर क्या update है वो हम discuss करने वाले हैं अगर आप Realme का device यूज करते हैं तो यह video आपके लिए काफी ज़्यादा informative होने वाली है अगर आप new software update का wait कर रहे हैं तो काफी अच्छी good news आपको मिलने वाली है इस channel के थूँ तो आप video को complete देखीगा आपको हम इस channel के थूँ हर एक device से related information जोए provide करवाने की courses करते हैं तो make sure करें कि आप इस channel के साथ हमेशा connect रहे हैं और software update से related आपको इस channel पे सारी videos मिलती रहेगी समय समय पे ठीक है और अगर आप इस channel पे नए आते हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon पे click करके all पे click कर लिजिएगा तक कि future में जब भी हम videos upload करें तो उसका notification आपको हमारे video upload करते ही मिल गया है साथ साथ description box में social sites के link provide करवाए गये हैं उनको follow कर लिजिएगा और telegram channel कर link के video के description में हैं उसको भी जरूर से join कर लिजिएगा तो दोस्तों finally यहाँ पे new update जो है provide करवा दिया गया है realme के कई सारी users को कुछ features यहाँ पे थे जैसे की background stream और उसको यहाँ पे हमको remove करने वाले हैं और background stream को लेकर क्या update की information आई यह वो भी हम discuss करने वाले है देखे एक user जब भी update यहाँ पर उनके device में जैसे ही यहाँ पर rollout होता है तो user के मन में यह होता है कि हाँ इसमें क्या हमको update मिलेंगे और actually में देखे सबसे पहली चीज़ तो जब भी कोई update जाता है तो यहाँ पर security patch को new update में convert कर दिया जाता है मतलब कि जो latest month वाला security patch है वो देखने को मिल जाता है तो सबसे अच्छी कुण निव से होती है कि security का update यहाँ पर device में चाहिए होता है जो कि maybe time के एकॉर्णिक बहुत जादा suitable होता है और security update के लिए आपको जरूर से update को क नंबर होगा उस device का यहाँ पर जो software update है वो यहाँ पर rollout होना start हो जाएगा क्यूंकि आपको पता है कई सारी device है तो सभी device को team जो यहाँ पर update को push out नहीं करती है और time to time जो है यहाँ जैसे ही उस device का समय आता है उसका update को जो है rollout कर दिया जाता है तो maybe अभी आपको wait करना च उसका और जिनकी device का number आच चुका होता है उनको update provide करवा दिया जाता है और कहीं नहीं हो सकता है कि कई सारी users को अपडेट को push out कर दिया गया है अब बात कर लेते हैं क्या कुछ features मिलता है तो सबसे पहला गर हम देखे तो यहाँ पर जैसी update मिलता है तो आपको security patch का update मिल जात करने की कोशिस की जाती है और यहाँ पर जो भी चीजह होती है उनको यहाँ पर ठीक किया जाता है और यहाँ पर आपको पता है कि कई सारी device की users को यहाँ पर background stream का फीचर था उसको यहाँ पर रिमूब कर दिया गया था बट यहाँ पर कई सारी users जो उस update के लिए बहुत पारे में तो यहाँ पर कई सारी device के user ने अगर इसको अपडेट किया होगा तो हो सकता है कि उनको यहाँ पर background stream देखने को मिल जाए बट यहाँ जो अभी के जो Android 14 चल रहा ना उसमें अगर आप अपडेट करेंगे तो आपको आप रिमूब देखने को मिलेगा बट अगर आप Android 12 से 13 में आ रहा है या फिर 13 में कोई अपडेट आ रहा है या फिर 12 में कोई अपडेट आ रहा है तो हो सकता है कि वहाँ पर आपको background stream का feature देखने को मिल जाए बट जो latest version है जैसे कि Android 14 है इसमें अगर आप अपडेट करते हैं तो हो सकता है कि आपका background stream आप फीचर हो रहा है कुछ-कुछ डिवाइस में यहाँ पे उसको रिमूव किया रहा है यहाँ पे सॉफ्टर अपडेट से रिलेटर यहाँ पे जो information निकल के आ रहे है जितने भी यूजर्स यहाँ पे सॉफ्टर अपडेट के लिए वेट कर रहेते हैं तो उनके लिए काफिक्षी गूड निव्स है सभी के लिए यहाँ पे सॉफ्टर अपडेट को पुस आउट कर दिया गया है यहाँ पे टाइम के एक्कॉर्डिंग वैल आप जरूर से कॉमट ने बताएगा आपको फेवर